तो दोस्तों फाइनली भारत की पहली एल्यूमिनियम ट्रेन बनाकर के लॉन्च कर दी गई है और इसको आने वाले फ्यूचर में एक्सपोर्ट के लिए भी तैयार किया जा रहा है, जहां पर इस एल्यूमिनियम ट्रेन की मैन्युफैक्चरिंग पूर्ण स्वदेशी रूप से भारत में की गई है और इसको manufacture करने वाली कंपनी है टीटागढ़ वैगन्स। कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट पश्चिम बंगाल में है और वहीं से भारत की पहली एल्यूमिनियम ट्रेन लॉन्च की गई है, जो कि Pune Metro परियोजना में चलाई जाएगी, जिसके लिए बीते शनिवार को secretary of ministry housing and urban affairs और chairman Maharashtra metro rail corporation के मनोज जोशी के द्वारा ये ट्रेन लॉन्च की गई है। बात करें हम कोच सप्लाई के बारे में तो टीटागढ़ वैगन्स को 2019 में Pune Metro की तरफ से 102 मेट्रो कोच डिब्बों के डिजाइन निर्माण की आपूर्ति के लिए ऑर्डर दिया गया था। इसके तहत कंपनी लगभग 34 यानी 34 ट्रेनों की सप्लाई करने वाली है और इसमें लगभग 1100 करोड़ रुपए खर्च आने वाला है, जहां पर इन ट्रेन की सप्लाई वर्ष 2022 और 23 तक कंप्लीट कर ली जाएगी। जानकारी के लिए आपको बता दें कि कंपनी इतनी ज्यादा एडवांस कैसे बनी, क्योंकि कंपनी ने 2015 में इटली में स्थित फायरमा ट्रांसपोर्टेशन को अधिग्रहण कर लिया था और उसके बाद टीटागढ़ वैगन्स इस काबिल बन चुकी कि भारत के अंदर वो हाई स्पीड एल्यूमिनियम कोचेस की मैन्युफैक्चरिंग कर सके और रेलवेज के लिए अलग अलग कंपोनेंट की सप्लाई भी ये कंपनी करती है। वहीं कंपनी की डिमांड इतनी ज़्यादा भारत भर में बढ़ चुकी है कि कंपनी उत्तरापारा जो कि कोलकाता में है, वहां पर भी अपनी नई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को और ज़्यादा बढ़ाने के ऊपर काम करने जा रही है। इसी के साथ में इन मेट्रो कोचेस की स्पेशलिटी की बात करें तो ये बहुत ही ज़्यादा एडवांस फैसिलिटी से लेस है। यहाँ पर सिक्योरिटी बहुत ही ज़्यादा एडवांस तरीके से प्रोवाइड की गई है और ये कोच 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने के लायक तैयार किए गए हैं। कंपनी के मुताबिक इस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में bogie, bogie frame, internal interior, braking system जैसे कई इंपॉर्टेंट कंपोनेंट को सफलतापूर्वक वो भी पूर्ण स्वदेशीकरण तरीके से तैयार किया जाता है। वहीं टीटागढ़ वैगन्स के प्रबंधक उमेश चौधरी जी का कहना है कि हमें बहुत ज़्यादा खुशी है कि ये पहली aluminium train made in India के तहत बना करके तैयार की गई है और कंपनी को काफ़ी ज़्यादा गर्व है कि वो भारत के लिए ऐसा काम कर रहे हैं, क्योंकि एल्यूमिनियम से बनाई गई ट्रेन की काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट और एनर्जी इफिशिएंट है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी और टाइम दोनों बचाया जा सकेगा। वहीं रिपोर्ट्स में एक और बड़ा खुलासा किया गया कि टीटागढ़ वैगन्स अब भारत के साथ साथ इंटरनेशनल मार्केट को भी ध्यान में रखेगी और कई नई एडवांस एल्यूमिनियम मेट्रो कोचेस तैयार किए जाएंगे जो कि इंटरनेशनल मार्केट में एक्सपोर्ट किए जाएंगे। इससे पहले भी भारत से कई मेट्रो सप्लाई की गई हैं और अभी वर्तमान में कंपनी के पास एक साल के अंदर 250 कोच manufacture करने की क्षमता है और कंपनी इसको एक्सटेंड करके कुछ सालों में लगभग साढ़े चार सौ कोच पर ईयर प्रोडक्शन करने की कैपेसिटी को बिल्ड करने जा रही है। सो बहुत बहुत बधाई टीटागढ़ वैगन्स के लिए। कमेंट में जय हिंद जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।